नमस्कार दोस्तों, टेक Electronics चैनल के और एक वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक एलईडी बल्ब है और ये ऑटोमेटिक इमरजेंसी लाइट बल्ब है और ये ब्लेज कंपनी का है और ये 12 वाट का है और ये बल्ब ऑटोमेटिक ग्लो करता है बिजली जाने के बाद। तो इस बल्ब में क्या प्रॉब्लम हुआ है आपको दिखाता हूँ। जब बिजली चला जाता है तब ये बल्ब ग्लो करता है, ठीक है, लेकिन बिजली में लगाने के बाद ये ग्लो नहीं करता है। आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर बिजली है तो बिजली में लगाता हूँ, देखिए बिल्कुल ग्लो नहीं कर रहा, थोड़ा थोड़ा ब्लिंक कर रहा है, देख सकते हैं, ठीक है, यही प्रॉब्लम है। तो चलिए इस बल्ब को रिपेयर करते हैं। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो इसका जो डिफ्यूज़र है उसको हटाना पड़ेगा। तो कुछ इस तरह से हटा सकते हैं आप और देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारे एलईडी बल्ब है, मतलब बहुत सारे एसएमडी एलईडी है नॉर्मल बल्ब के हिसाब से। देख सकते हैं मिडिल में जो एलईडी आपको दिखाई दे रहा है ये डीसी के लिए है, जो कि बैटरी से चलता है। और जो साइड में एलईडीज है, एक लाइन का सिर्फ एलईडी, वो एसी से चलता है, ठीक है, एसी बिजली से। तो मिडिल का जो एलईडीज है वो डीसी में, डीसी के लिए है। तो आपको दिखा देता हूँ ग्लो करता है कि नहीं। दोनों वायर को शॉर्ट करने से, मतलब दोनों टर्मिनल्स को शॉर्ट करने से देख सकते हैं डीसी का जो बल्ब है मिडिल का वो ग्लो कर रहा है, लेकिन बिजली में लगाने के बाद ये एलईडीज ग्लो नहीं करेगा, साइड का एलईडीज ग्लो करता है और यहाँ पर जो बैटरी है अंदर वो चार्ज होता है। तो इस बल्ब में यही प्रॉब्लम है, बिजली में लगाने के बाद ग्लो नहीं करता है, ठीक है, देख सकते हैं ग्लो नहीं कर रहा। तो इसका प्रॉब्लम हमें सबसे पहले एलईडीज में देखना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर क्लियरली आप देख सकते हैं ये जो एसएमडी एलईडी है काला हो चुका है, ठीक है, मतलब ये डेफिनेटली फ्यूज हो चुका है। तो एलईडीज को आप, मतलब एलईडी बल्ब को जब आप रिपेयर करें तब डेट भी देख लेना, ठीक है। देख सकते हैं ये एक साल से ज़्यादा हो गया है, इस बल्ब का डेट देख सकते हैं, ये बल्ब एक साल से ज़्यादा हो गया है। और ये जो एसएमडी एलईडीज है साइड में, इसका जो लाइफ है वो ख़त्म हो चुका है। मतलब यहाँ पर जो एक एलईडी ख़राब हुआ है, अगर इसको बदल देते हैं फिर भी चांस है ज़्यादातर इस एलईडी बल्ब में से कोई एक तुरंत ही ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इन सभी S M D L E Ds का लाइफ ख़त्म हो चुका है ज़्यादा दिन चलने के वजह से, ठीक है। तो पहले आपको बता देता हूँ बल्ब में कैसे कनेक्शन है, ठीक है। ये जो बल्ब है और ये जो बल्ब है दोनों पैरेलल में है, ठीक है। इसका पॉजिटिव इसका पॉजिटिव एक साथ जुड़ा हुआ है, इसका नेगेटिव और इसका नेगेटिव एक साथ जुड़ा हुआ है। दो दो एलईडी पैरेलल में है, ये दो पैरेलल में है, ये दो पैरेलल में है और ये दो पैरेलल के साथ ये दो पैरेलल सीरीज में है यहाँ पर कनेक्शन, ठीक है। यहाँ पर जो ट्रैक है वो दिखाई दे रहा है मुझे साफ साफ, लेकिन कैमरा में नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप डायग्राम में समझ सकते हैं कैसे कनेक्शन है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर वोल्टेज आ रहा है कि नहीं वो चेक करना है। आपको कैसे पता चलेगा कौन सा डीसी का वायर है और कौन सा एसी का है। और दोस्तों एक बात, यहाँ पर जो लिखा हुआ रहता है उसको, उसके ऊपर बिल्कुल भरोसा ना करें, क्योंकि कभी-कभी यहाँ पर गलत भी लिखा हुआ रहता है, मतलब आपको समझ में नहीं आएगा क्या क्या यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जो ट्रैक्स है देख सकते कॉपर ट्रैक्स रहता है, उसको चेक कर लेना है, ठीक है। जो बाहर का कॉपर ट्रैक्स है वो एसी के लिए होता है, और एक वायर नेगेटिव जो है वो कॉमन रहता है दोनों में। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, आपको दिखा देता हूँ, दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है। यहाँ पर जो ये ग्रीन कलर का वायर है ये नेगेटिव का है और एक कॉमन है, एसी के लिए भी, एसी के लिए भी और डीसी के लिए भी, दोनों में कॉमन है कनेक्टेड नेगेटिव में, ठीक है। और ये जो वायर है वाइट कलर का, ये डीसी के लिए है, मतलब बैटरी से ये पावर देता है, और मिडिल में जो है वो एसी के लिए है और वो बाहर आ चुका है। कॉपर ट्रैक को आपको ट्रेस करना है, किधर किधर जा रहा है, उस, उसी के मदद से आपको चेक करना है, ठीक है। तो एसी से जो बिजली आता है इन दोनों वायर में आता है। इस तरह का बल्ब में जो एसी बिजली आता है उसको डायरेक्टली डीसी में किया जाता है और उसी डीसी वोल्टेज से बैटरी को चार्ज किया जाता है। इसीलिए थोड़ा सा करंट को ज़्यादा कर देता है ताकि जल्दी से बैटरी चार्ज हो सके, और दो दो S M D L E D को पैरेलल में लगा देते हैं, करंट ज़्यादा होने की वजह से जल्दी ख़राब ना हो, इसलिए दो दो को पैरेलल में लगा देते हैं ताकि बैटरी जल्दी से चार्ज हो सके, ठीक है। फिर भी बैटरी जल्दी से चार्ज नहीं होता है, लगभग आठ से दस घंटा लग ही जाता है, ठीक है। स्लो चार्ज कह सकते हैं आप। तो हमें सबसे यहाँ सबसे पहले यहाँ पर वोल्टेज आ रहा है कि नहीं वो देखना है, ठीक है।
तो मल्टीमीटर लेता हूँ। मल्टीमीटर और मल्टीमीटर को मैं डीसी वोल्टेज रेंज पे सेट करता हूँ। डीसी 600 वोल्ट पे सेट कर दिया हूँ। कोई बात नहीं, आप 200 पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बिजली में लगाता हूँ और संभाल के दोस्तों, बिजली में लगाने के बाद यहाँ पर बिल्कुल टच नहीं करना है, नहीं तो आपको शॉक लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद मल्टीमीटर से चेक करना है वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। ग्रीन कलर का जो वायर है वो कॉमन होता है। देख सकते हैं दोस्तों 77 वोल्ट आ रहा है मल्टीमीटर में, देख सकते हैं 77 से 80 वोल्ट के आसपास, तो ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो इसका ड्राइवर सर्किट से तो बिल्कुल वोल्टेज आ रहा है, मतलब कॉन्फर्म है कि इसमें जो S M D L E D है वही ख़राब है। तो S M D L E Ds को इस जगह में हमें बदलना पड़ेगा, क्योंकि इतने सारे S M D L E D तो ठीक है डी सी के लिए, और सिर्फ ऐसी S M D L E D ख़राब हुआ है, तो इस वजह से तो हम पूरे M C P C B को नहीं चेंज कर सकते हैं, फ़ायदे का काम नहीं होगा। तो इसीलिए हमें सिर्फ S M D L E Ds को चेंज करना है। और यहाँ पर जो S M D L E Ds है वो नाइन वोल्ट का है, बाहर के जो S M D L E Ds है, तो बाहर के S M D L E Ds को चेंज करना है और ध्यान रखना पड़ेगा नेगेटिव पॉजिटिव का, उसे आपको चेंज करके दिखाता हूँ, ठीक है। पहले वायर्स को मैं डिसोल्डर कर लेता हूँ यहाँ से, और ध्यान रखना है कौन सा वायर कहाँ पर कनेक्टेड है, ठीक है। एक फ़ोटो खींच लीजिए, उसके बाद काम कीजिए, ठीक है। मैं फ़ोटो खींच लेता हूँ उसके बाद, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं दोनों ही वाइट वायर है, वाइट कलर का दिखाई दे रहा है। पता नहीं इसका कलर अलग हो सकता है, लेकिन वाइट हो चुका है हीटिंग के वजह से शायद। तो इसको फ़ोटो खींच लेता हूँ, नहीं तो यहाँ पर मार्क कर देता हूँ ताकि पता चले, ठीक है। डिसोल्डर करता हूँ, इसके बाद आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर बैटरी है, सर्किट है, ये बहुत ही हाई क्वालिटी का है, ठीक है। और देख सकते हैं यहाँ पर जो M C P C B है, बैक साइड में एल्यूमिनियम है, ठीक है। M C P C B में से S M D L E Ds को कैसे चेंज करना है बहुत ही आसानी से आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले एक आयरन लेना पड़ेगा, देख सकते हैं, ठीक है। और ये साढ़े सात सौ वाट का है, 230 वोल्ट का।
और ये सर्टिफाइड है, देख सकते हैं दोस्तों, सेफ्टी सर्टिफाइड आईएसआई मार्क है। तो इसको देख के आप काम करें, ठीक है। आईएसआई सर्टिफाइड आयरन ही खरीदें, ठीक है। तो सबसे पहले आयरन को आपको क्या करना पड़ेगा, कॉटन पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। देख सकते हैं रायन है, सिल्क है, वूल है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं एरो है, यहाँ पर हमें जो कॉटन का पोजीशन है उसको लाना पड़ेगा, ठीक है। देख सकते हैं कॉटन का पोजीशन में लाया हूँ। अगर आपके आयरन में कोई भी मार्क नहीं है तो आप मैक्सिमम पोजीशन पे रख सकते हैं, मैक्सिमम हीट पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कॉटन पे रखा हूँ, ठीक है, क्योंकि कॉटन में ज़्यादा हीट लगता है आयरन करने में। और ये बहुत ही अच्छा है दोस्तों मेरा आयरन मशीन। और ये जो है ना फाइबर ग्लास का वायर है जो कि नहीं पिघलेगा, ठीक है। तो इसको मैं बिजली में लगाता हूँ और इसको कुछ इस तरह से रखता हूँ, ठीक है। और इसका सपोर्ट के लिए यहाँ पर कुछ चीज़ें रख देता हूँ मैं, मोटर को रख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हीट होने के बाद हमें इसके ऊपर एम सी पी सी बी को रखना है, ठीक है। सपोर्ट के लिए मैं रख दे रहा हूँ, ठीक है, कुछ सामान, ठीक है, कुछ इस तरह से रख देना है फ्लैट। उसके बाद बिजली में लगाता हूँ, ठीक है। तो बिजली में लगा दिया हूँ। तो इसके बाद मैं कम से कम एक से दो मिनट वेट करता हूँ ताकि हीट हो सके। तो हमारा आयरन एक मिनट से हीट हो गया। उसके बाद एम सी पी सी बी को लेना पड़ेगा, ठीक है। उसके पीछे थोड़ा सा जो थर्मल पेस्ट है उसको लगाना पड़ेगा, बिल्कुल थोड़ा लगाना पड़ेगा, ठीक है। थर्मल पेस्ट लगा दीजिए ताकि जो हीट है उसको अच्छे से कंडक्ट कर पाए, ठीक है। बिल्कुल थोड़ा सा लगाना है। अरे यार ज़्यादा ही लग गया, कोई बात नहीं, ठीक है। उसके बाद इसको यहाँ पर रख देंगे, ओके। उसके बाद टच नहीं करना है बिल्कुल आपको, ठीक है। उसके बाद एक हाथ से इसको प्रेस करके रखना है, ठीक है, कुछ इस तरह से। उसके बाद थोड़ा देर हीट होने देना है और उसके बाद देखिए मैजिक, ठीक है। बिल्कुल आसानी से आप एस एम डी एल को यहाँ पर से हटा सकते हैं, बहुत ही आसानी से। और ये बहुत ही हीट होता है, बिल्कुल आपको संभाल के काम करना है ये, नहीं तो आपका हाथ जल जाएगा, ठीक है।
देखता हूँ हो गया है कि नहीं। बिल्कुल जल्दी हो जाता है दोस्तों, ऐसी बात नहीं है। हम्म, शायद तो हो गया है मुझे लगता है। देख सकते हैं, वाह नाइस, बहुत ही आसानी से जो S M D L E D है उसको मैं डिसोल्डर कर लिया, ठीक है। ऐसे सभी S M D L E D को मैं उठा लेता हूँ बहुत ही आसानी से। वाह nice, I am quite surprise. बहुत ही आसानी से मैं सभी S M D L E Ds को, मतलब मिडिल का नहीं, जो साइड का S M D L E D है उसको डिसोल्डर कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ख़राब पुराना हो चुका है, ठीक है। तो डिसोल्डर हो गया। उसके बाद इस एम सी पी सी बी को हटा देता हूँ। उसके बाद एक new M C P C B लेता हूँ, ठीक है, और इसमें से सभी S M D L E Ds को मैं डिसोल्डर कर लेता हूँ कुछ उसी तरीक़ों से, ठीक है। थोड़ा सा थर्मल पेस्ट लगा दिया, ठीक है, फिर से यहाँ पर बिठा देता हूँ। ओके दैट्स फाइन. और ट्वीजर से डिसोल्डर कर लेता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरह से प्रेस करके रहना है और बिल्कुल जल्दी से हो जाता है दोस्तों। देख सकते हैं पिघल रहा है और हो गया है मुझे लगता है। वाह नाइस, बिल्कुल हो चुका है। सभी S M D L E Ds को मैं डिसोल्डर कर लेता हूँ, बिल्कुल तुरंत हो जाता है, आपकी आंखों के सामने दिखाया मैं। वाह नाइस, वाह इतना नाजुक हो चुका है, ज़रा सा टच करने से ही उखड़ जाता है, ठीक है। वाह नाइस, तो हो गया डिसोल्डर्ड। वाह नाइस, ठीक है, बिल्कुल क्लीन हो रहा है। तो उसके बाद दोबारा से हमें इस एम सी पी सी बी को रखना है और उससे पहले आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ट्रैक को देखिए, मतलब पैड को देखिए, जिस तरफ जो ज़्यादा एरिया है उस तरफ नेगेटिव है और इस तरफ पॉजिटिव है। जिस तरफ कम एरिया है सोल्डरिंग का, ठीक है, वह है पॉजिटिव, यह है नेगेटिव। कुछ उसी तरह से S M D L E Ds में भी रहता है अच्छे से। अरे यार, देख सकते हैं इस तरफ ज़्यादा एरिया है, ये है नेगेटिव, ये है पॉजिटिव, तो उसी तरह से लगा देना है, ठीक है। फिर से इसको बिठाता हूँ और लगा देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा कैमरा को ऑफ कर लेता हूँ ताकि मैं बारीकी से लगा पाऊँ, नहीं तो शॉर्ट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर कुछ इस तरह का जो सोल्डरिंग पेस्ट है उसको लगाना है, अगर नहीं होता है अच्छे से। ये कुछ अलग टाइप का सोल्डरिंग पेस्ट है जो कि मोबाइल रिपेयरिंग शॉप में मिलता है, ठीक है। अगर ज़रूरत पड़े तो इसको लगाऊंगा, ठीक है। दोबारा से इसको रख देता हूँ। बहुत ही जल्दी हीट हीट हो जाता है दोस्तों, ठीक है। ऑफ करता हूँ कैमरा को, उसको लगाता हूँ, उसके बाद लगाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना आसानी से मैं बदल दिया सभी S M D L E Ds को इस M C P C B से। New M C P C B में से S M D L E D को यहाँ पर लगा दिया, ठीक है। और लगाने के टाइम आपको पॉजिटिव नेगेटिव को बिल्कुल अच्छे से ध्यान देना चाहिए, जैसा मैं बताया। तो दोबारा इसको मैं इस सर्किट में लगाता हूँ इस बल्ब के, और देखता हूँ ग्लो करता है कि नहीं, ठीक है। होपफुली ये रिपेयर हो जाना चाहिए। दोबारा से कनेक्शन कर देता हूँ और देखता हूँ ग्लो करता है कि नहीं। पहले स्क्रूज को लगा देता हूँ। तो स्क्रूज को लगा दिया, अभी सोल्डर कर देता हूँ जैसे था वैसा ही। ये जो ग्रीन कलर का वायर है ये नेगेटिव है, कॉमन यहाँ पर लगाना पड़ेगा। और एक्चुअली ये पॉजिटिव का वायर था, देख सकते हैं अंदर से पॉजिटिव कलर दिखाई दे रहा है, मतलब रेड कलर का, लेकिन बाहर से ये वाइट हो चुका था, ठीक है। तो ये मिडिल में लगेगा और ये डीसी के लिए वाइट इस बगल में, ठीक है। सोल्डर कर देता हूँ। तो परफेक्टली सोल्डर कर दिया हूँ। तो चलिए इस बल्ब को चेक करके देखते हैं, होपफुली ये वर्क करे, मतलब वर्क करे, ठीक है। तो ये रहा हमारा सीरीज बोर्ड, हमेशा सेफ्टी के लिए, मतलब यहाँ पर 220 वोल्ट ही आता है, लेकिन इस बल्ब के थ्रू आता है, ताकि अगर शॉर्ट सर्किट रहे यहाँ पर तो ये बल्ब ग्लो करेगा, कोई भी फायर नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए होपफुली ये बल्ब ठीक हो चुका है। तो बिजली में लगा के देखते हैं, अगर ग्लो करे तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। वन टू थ्री, यस, बिल्कुल रिपेयर हो चुका है, देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ब्राइट ग्लो कर रहा है। और बिजली जाने के बाद ग्लो करता है कि नहीं देख सकते हैं, यहाँ पर शॉर्ट करके आप देख सकते हैं।
देख सकते हैं बिजली जाने के बाद भी ग्लो करेगा, ठीक है। होपफुली होपफुली क्या, तो ये बल्ब रिपेयर हो चुका है पूरी तरह से, देख सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.